नमस्कार, स्वागत है सभी आंगनवाड़ी वर्कर्स एवं जीविका दीदियों का आज के इस नए और इन्फॉर्मेटिव वीडियो पे। जीविका दीदियों का नाम मैं इसलिए ले रहा हूँ, जैसे कि आप लोग थंबनेल देख ही चुके होंगे कि स्वयं सहायता समूह की जो जीविका दीदी हैं, जो हर महीने ग्राम संगठन आयोजित करती हैं, उस ग्राम संगठन में आंगनवाड़ी सेविकाओं की क्या भूमिका रहेगी, इससे संबंधित Icds विभाग ने एक letter जारी कर दिया है और इसमें कुछ ऐसे विषयों पर चर्चा करनी है जिसके संबंध में कुछ महत्वपूर्ण बिंदु दिए गए हैं। उस बिंदु को आप सभी आंगनबाड़ी सेविकाओं को ध्यान से देख लेना है और सुन लेना है। तो आज की ये letter काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। अगर आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बेल नोटिफिकेशन दबाने के बाद ऑल का बटन जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, बिहार सरकार Icds निदेशालय की तरफ से ये letter जारी किया गया है और इसका जो डेट है यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे उन्नीस बारह दो हज़ार बाईस और उसके बाद इसकी संचिका संख्या आप लोग देख पाएंगे छः हज़ार तीन सौ दो। इस letter को जारी करने वाले हैं निदेशक Icds निदेशालय बिहार पटना के तरफ से ये letter जारी किया गया है। और किनको ये letter जारी किया गया है तो सेवा में सभी जिला प्रोग्राम पदाधिकारी, सभी बाल विकास परियोजना पदाधिकारी Icds बिहार, यानी कि बिहार में जितने भी कार्यरत आंगनबाड़ी केंद्र हैं उन सभी पे ये नियम लागू होने वाली है। इस letter का जो मुख्य विषय है वो आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे कि यहाँ पे विषय में क्या लिखा हुआ है। तो ध्यान से देखिएगा, लिखा गया है जीविका के ग्राम संगठन वीओ यानी विलेज ऑर्गेनाइजेशन बैठक में आंगनवाड़ी सेविका द्वारा भाग लेकर स्वास्थ्य एवं पोषण सेवाओं पर चर्चा करने के संबंध में, यानी कि जीविका द्वारा जो ग्राम संगठन प्रतिमाह आयोजित की जाती है उस ग्राम संगठन में जो सेविका बहन है उनको भाग लेना है और स्वास्थ्य एवं पोषण सेवाओं पर चर्चा करना है। इसके संबंध में नीचे कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स दिए गए हैं, उन पॉइंट्स को आप लोगों को ध्यान से देख लेना है। तो आगे लिखा गया है, महाशय उपर्युक्त विषय के संबंध में अवगत कराना है कि जीविका के द्वारा ग्राम संगठन की बैठक मासिक रूप से स्थानीय ग्राम के चिन्हित जगहों पर आयोजित की जाती है। जैसे कि जो जीविका है उनके द्वारा ग्राम संगठन जो होती है वो कुछ चिन्हित जगहों पर आयोजित की जाती है। उक्त बैठक में आंगनबाड़ी सेविका द्वारा भाग लेकर स्वास्थ्य एवं पोषण स्थिति पर चर्चा व संबंधित सेवाओं से लाभार्थियों को अवगत कराते हुए समुदाय उत्प्रेरण में सहयोग लिया जाना है। जैसे कि जो आंगनबाड़ी सेविका है उस ग्राम संगठन में भाग लेंगी और जो स्वास्थ्य एवं पोषण की स्थिति है और जो भी आंगनबाड़ी की सेवाएं हैं उन सभी सेवाओं को लाभार्थियों को अवगत कराते हुए जो समुदाय के लोग हैं उनके बीच में ये कार्य करना है। तो चलिए उसके बाद यहाँ पे नीचे कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं। जो पहला पॉइंट यहाँ पे दिया गया है उसको आप लोग ध्यान से देखिएगा। लिखा गया है कि बैठक में आंगनबाड़ी सेविका के द्वारा पोषक क्षेत्र के कुपोषित बच्चों, गर्भवती एवं धात्री माता और लाभार्थियों की संख्या सूची की जानकारी एवं संबंधित सेवाओं यथा पूरक पोषाहार, स्कूल पूर्व शिक्षा, वृद्धि निगरानी, अन्नप्राशन, godbharayi, VHSND, टीकाकरण संदर्भ सेवा के बारे में जानकारी दी जाएगी। ठीक है, दूसरा नंबर पॉइंट है आंगनबाड़ी सेविका द्वारा Icds द्वारा संचालित सभी सक्षम आंगनबाड़ी एवं पोषण 2.0 योजना, प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, मुख्यमंत्री कन्या सुरक्षा योजना के बारे में ग्राम संगठन को अवगत कराया जाना है। यानी कि Icds के द्वारा जो सेवाएं दी जाती है, जैसे कि प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, पोषण 2.0 योजना, मुख्यमंत्री कन्या सुरक्षा योजना, इन सभी योजनाओं के बारे में संगठन को अवगत कराया जाना है ताकि सदस्यों के माध्यम से योग्य लाभार्थी को योजना से जोड़ने हेतु सहयोग प्राप्त हो सके। और जो तीसरा पॉइंट है, लिखा गया है प्रत्येक माह बच्चों के वृद्धि निगरानी, समुदाय आधारित कार्यक्रम यानी कि अन्नप्राशन, godbharayi और अति गंभीर कुपोषित बच्चों को एनआरसी रेफर, टीकाकरण, प्रसव पूर्व जांच इत्यादि के लिए लाभार्थियों को उत्प्रेरित करने तथा समुदाय की भागीदारी सुनिश्चित करने में जीविका ग्राम संगठन के सदस्यों का अपेक्षित सहयोग प्राप्त किया जाना है। यानी कि जो भी कार्यक्रम होते हैं आंगनबाड़ी केंद्र पे, जैसे कि godbharayi, अन्नप्राशन, वृद्धि निगरानी, टीकाकरण, प्रसव पूर्व जांच, इन सभी कार्यक्रमों के बारे में जो लाभार्थी हैं उनके बीच जागरूकता लाने के लिए जो ग्राम संगठन के सदस्य रहेंगे उनसे सहयोग प्राप्त किया जा सकता है। ठीक है, उसके बाद अगला जो पॉइंट है लिखा गया है जीविका के बीपीएमयू कार्यालय के द्वारा प्रखंड के अंतर्गत सभी ग्राम संगठन बैठक की सूची, स्थान व तिथि सहित बाल विकास परियोजना कार्यालय को उपलब्ध कराया जाना है। यानी जीविका का जो कार्यालय है उनके द्वारा प्रखंड में जो भी बैठक की जाएगी उसकी तिथि और स्थान Icds विभाग को उपलब्ध कराया जाएगा। और उसके बाद अगला पॉइंट दिया गया है बाल विकास परियोजना पदाधिकारी द्वारा ग्राम संगठन की बैठक में भाग लेने हेतु संबंधित गांव नज़दीकी गांव की आंगनबाड़ी सेविका को नामित किया जाएगा। इस हेतु सीडीपीओ द्वारा कार्य योजना जारी किया जाएगा। यानी कि जीविका द्वारा जो बैठक की जाएगी उसकी जो जानकारी है वो बाल विकास परियोजना पदाधिकारी को दी जाएगी और वहाँ से जो पदाधिकारी हैं यानी सीडीपीओ हैं उनके द्वारा जो नज़दीकी के गांव हैं वहां पे आंगनबाड़ी सेविकाओं को नामित किया जाएगा, चिन्हित किया जाएगा और इस कार्य योजना के बारे में उनको जानकारी दी जाएगी। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है ग्राम स्तर पर आपसी समन्वय हेतु यथासंभव संबंधित महिला पर्यवेक्षिका द्वारा भी बैठक में भाग लिया जाना है। और उसके बाद जो अंतिम पॉइंट है ये आप लोगों को ध्यान से देख लेना है। लिखा गया है ग्राम संगठन की मासिक बैठक में आंगनबाड़ी सेविका के द्वारा आंगनबाड़ी केंद्र संचालन के उपरांत भाग लिया जाना है। यानी कि ये जो बैठक होगी वो आंगनबाड़ी केंद्र संचालन करने के बाद ही जो आंगनबाड़ी सेविका है उस बैठक में भाग लेंगी। उक्त के आलोक में निर्देश है कि जीविका के ग्राम संगठन की बैठक में स्वास्थ्य एवं पोषण स्थिति पर चर्चा हेतु आंगनबाड़ी सेविकाओं की उपस्थिति सुनिश्चित करने की दिशा में आवश्यक कार्रवाई की जाए। तो इस प्रकार से आप लोग देख पाएंगे कि आंगनबाड़ी सेविकाओं के लिए ये letter जारी किया गया है कि जो जीविका के द्वारा ग्राम संगठन की बैठक की जाएगी उसमें इन विषयों पे चर्चा करनी है और आपको जो इस ग्राम संगठन में भाग लेना है तो आंगनबाड़ी केंद्र संचालन करने के बाद ही आपको उस संगठन में भाग लेना है। उम्मीद है आप लोगों को इस वीडियो से जानकारी मिल गई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके सभी आंगनबाड़ी सेविकाओं के साथ शेयर जरूर कीजिएगा और इस चैनल को अगर आप लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।